Hi guys, welcome to my channel Aalsi_Rasoiya. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम एक seasonal vegetables के साथ vegetable pulao बनाएंगे। तो देखिए ये कैसे बनता है। आज आइए इसके इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। मैंने एक मीडियम साइज़ प्याज ले लिया है, चार लहसुन की कलियां और दो हरी मिर्च, थोड़ी सी गोभी। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से सब्ज़ी बढ़ा या घटा सकते हैं। थोड़ी सी मटर, एक आलू, एक गाजर और कुछ बीन्स। ये देखिए। चलिए अब हम देखते हैं कैसे बनाना है। मैंने एक कप चा, चावल लिया है, उसको पानी में अच्छे से धो के भिगो दिया है। एक कप चावल में हम दो कप पानी डालेंगे। वन इस टू टू का रेशो है। तो चलिए देखते हैं। अब मैं देसी घी डाल लेती हूँ। मैंने इसको अच्छे से डाल लिया है और ये गर्म होने के लिए रख दिया है। देसी घी गर्म हो गया है। अब हम इसमें ज़ीरा डालेंगे और अपना लहसुन भूनेंगे। लहसुन बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा भूनेंगे। उसके बाद हम अपने प्याज ऐड करेंगे, इनको भी हल्का सा भून लेंगे। ये देखिए अच्छे से इसको भून लिया है हमने। बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है प्याज को, बस ऐसे भून लेंगे। उसके बाद हम अपनी vegetables ऐड करेंगे। बीन्स ऐड करते हैं, गाजर, अब हम अपनी गोभी ऐड करेंगे, आलू और अपने मटर। ये देखिए अब इनको थोड़ी देर पकाएंगे अच्छे से। दो हरी मिर्च डाल देंगे, इनको थोड़ा भूनेंगे घी में ऐसे। ये देखिए तो हल्के से भुन गए हैं। अब हम इसमें अपने मसाले ऐड करेंगे। वन फोर टीस्पून हींग, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है, आप चाहें तो अवॉइड भी कर सकते हैं। और वन फोर टीस्पून हल्दी, हाफ टी स्पून नमक, इसको अच्छे से चलाएंगे जिससे सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं vegetables में। कोट कर लें इनको। ये देखिए ऐसे दो मिनट और इसको ऐसे पकाएंगे। ये देखिए अच्छे से मसाले सब्जियों में मिल गए हैं। ये देखिए ये अच्छे से मर्ज हो गए हैं, कोट हो गए हैं मसाले में। अब हम इसमें अपने चावल ऐड करेंगे।
ये देखिए, मैंने चावल ऐड कर दिए। ये देखिए, अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद इसमें हम अपना पानी ऐड करेंगे। आप जितने चावल ले रहे हैं उसका डबल पानी होना चाहिए। अगर आप दो कप ले रहे हैं तो चार कप पानी होना चाहिए, एक कप ले रहे हैं तो दो कप पानी होना चाहिए। यही रेशो है ऐसे पुलाव बनाने का। इससे आपका पुलाव ना ज़्यादा गलेगा और ना ही कच्चा रहेगा और बहुत अच्छा रेशो है ये। इससे बिल्कुल परफेक्ट पुलाव बनेगा आपका अगर आप ऐसे पानी का रेशो डालेंगे तो। अब हम इसमें सीटी लगा देंगे एक cooker को बंद कर सक, कर देते हैं। आप चाहें तो उसको खुला भी पका सकते हैं, सिर्फ cooker ढक के उसको बीच बीच में चलाते रहें तो भी ये बन जाएगा। पर सीटी लगा के बनाने से भी ये बहुत अच्छा बनता है। ये देखिए, ये कितना अच्छा दिख रहा है। सर्दी ज़्यादा है तो इसलिए बार बार अच्छे से पिक्चर नहीं आ रही है, पर ये देखिए भाप की वजह से ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग करते हैं। इसको बोल में डाल लेंगे। आप इसको चटनी, पापड़, अचार किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी बनता है और सारी vegetables, जो भी vegetables आपके पास अवेलेबल हैं आप इसमें यूज़ कर सकते हैं और बच्चों को आराम से खिला सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए ये रेसिपी आपको कैसी लगी और इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें। ये बहुत जल्दी बनती है और बहुत टेस्टी लगती है खाने में। onepotmeal है एक तरह से। और मेरे चैनल Aalsi_Rasoiya को लाइक, Subscribe एंड Share ज़रूर करें। मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि और कौन सी रेसिपीज़ आप चाहते हैं मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। Thank you so much guys.